तो फ्रेंट्स आज मैं बनाऊंगी फ्रूट रायता जो के लॉग डॉंग मदर डेस पेशल है और इसको बच्चे और जिनको कुकिंग नहीं आती है वो सभी बना सकता है इसली तेस्ट है वो इतना यम्मी इतना टेस्ट ही होता है कि आप इसको एक बार खाएंगे और बार बार बनाएंगे फ्रेंट चलिए देख लेता है फ्रूट रायता बनाने के लिए मैं किन चीज़ों कुछ रहत होगी यह मैंने 400 ग्रैम्स दही ली है कर्ड और इसमें मिलाया है मैंने हाफ कप चिल्ड मिल्क ठंडा दूद और फ्रूट में मैंने लिए है बनाना, पुमो गरेनेट, एपल, और थोड़े से यह ग्रेप्स और हाफ टेबिल स्पून बुना हुआ जीरा पाउडर हाफ टेबिल स्पून ही मैंने यह चाट मसाला लिया है और हाफ टेबिल स्पून ही मैंने ब्लैक पैपर पाउडर लिया है क्रेश्ट ले सकते हैं और हाफ टेबिल स्पून ब्लैक सॉल् तो चलिए सबसे पहले हमें इन madefruits को chopped कर लेंगे और बनाना Хाइब सर्फ गरेप करते है अपना yummy tasty fruit रहता जो fruits यह मैंने इस थरह से यह देखे मैं लिएफिया है तोGood fruits मैंने यह वनवन लिया है dep 시청ers थोड़े से कम लिए है यह द дальше ग्रेप्स को इस तरह से चॉप्ट कर लिया चोटे पीसिस में बनाना को भी इस तरह से और एपल्स को और ये औरेंज जो है वो मेन पार्ट है हमें इसका बिल्कुल चिकल नहीं चाहिए एकदम से आप देख रहा होंगे पूरा औरेंज मैंने सीड्स और चिकल इसके सभी निक सबसे पहले मैंने एक बड़ा सा बड़तन लिया है उसमें मैं ये दही निकाल रही हूँ दही जो ले आप खटी दही ना ले एकदम फ्रेश ताजी दही ले मीठी दही तभी वो अच्छा बनेगा हमारा जो रायता होगा और उसमें मैं ये दूट डाल कर इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे एक स्मूथ पेस्ट बनाना है मैं आप किसी भी ब्लेंडर से इसको अच्छे से स्पून से स्मूथ पेस्ट बना लाए और अभी मैं इसमें ये काला नमक और जो हमारे मसाले थे उन सभी को डाल रही हूँ ये बुनावा जीरा पाउडर चाट मसाला ब्लैक और हमारा वाइड सॉल्ट था उसको इन सभी को डालकर आम अच्छे से mix कर देंगे दही में जिससे अगर प्रूट्स हम पहले डालेंगे तो अच्छे से mix नहीं होँगे तो इसलिए में सभी मसाले डालकर पहले इनको mix कर देना है प्रेंस हमने मसालों को mix कर दिया है прав आप इस राय तो को कभी भी किसी भी किटी पार्टी बड़े पार्टी है आपका कोई special guest आए तो जरूर ट्राय कीज़ेगा बहुत ही unique बहुत ही yummy tasty recipe है और color देखे कितना अच्छा आता है इसका निकल कर बच्चों बड़ो सभी को बहुत पसंद आएगी एक बार जरूर ट्राय जिनको cooking आती है या नहीं आती है बच्चे भी इसको बना सकते हैं तो इस mother day lockdown special mother day पर इसको जरूर ट्राय कीज़ेगा और comments करकर मुझे बताईएगा कैसे लगा टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा सच में trust me एक बार इसको जरूर ट्राय कीज़े इस mother day पर अपनी mom के लि उनको एक एक करके ऐसे डाल देंगे क्योंकि बच्चों को color बहुत attract करते हैं और जो बचे fruits नहीं खाते हैं उनको इस तरह से आप खिला के देखे trust me वो जरूर खाएंगे और यह recipe ऐसी है कि आपके घर में बड़ों को बच्चों को सभी को पसंद आएगी क्योंकि मेरे घर म पसंद आएगे तो प्लीज मेरे चोनलेर को सब्सक्राइब करना ना भूलें टेक केर बाइबाए